नमस्कार दोस्तो आप सभी का फिर से स्वागत है आप ही के अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तो अगर आप अपने किसी पुराने दुश्मन से बदला लेना चाहते हैं, उसे बिलकुल बरबाद देखना चाहते हैं। ऐसा कोई भी इंसान जिसने आपके जीवन में बहुत बुरा कुछ किया हो, आपका जीवन ही नर्क बना दिया हो, बहुत बुरा यानि कि इतना बुरा की आपके जान पर ही बनाई हो, या फिर किसी ने आपको ऐसा दोखा दिया हो, कि उस दोखे के गम में आपका जीना ही दु इसा इंसान ही कहलाता है आपका सबसे बड़ा दुश्मन ऐसे व्यक्ति ना सिर्फ आपके लिए बलकि आपके परिवार के लिए भी खत्रा होते हैं। इसान ही तरह से सुन लें क्योंकि बिना उस मंत्र के यह उपाय कारे नहीं करता है। उपाय का परियोग किया जाता है। दोस्तों माचस की डिबी मात्र से यह उपाय हो जाता है। और जो चीज इसमें रखनी है और जो मंत्र आपको बोलना है वह हम आपको बताने वाले है। किरपया करके आप इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट में जैबजरंग बली एक बार आवश्य लिख दें। क्योंकि कोई भी सुबकार्य करने से पहले एक बार भगवान का नाम लेना अती आवश्यक होता है। और अगर आपको वीडियो अची लगे तो आप इसे शेयर करें। साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। क्योंकि हम आपके लिए लाते रहते हैं ऐसे ही जबरदस वीडियो जिनसे आप अपने जीवन को सुखमई बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमई जीवन। सबता में किसी भी दिन जिस दिन आपके पास समय हो या फिर आप इस क्रिया को करना चाते हैं उस दिन आप इस उपाय को कर सकते हैं। इस क्रिया को करने के लिए कोई अवस्था नहीं है। आप चाहें तो इसे बैठ कर लेट कर खड़े होकर जैसे भी चाहें उस अवस्था में लाई जा चुकी हो अगर आपकी पुराने माचिस में तीलियों की संख्या जादा है तो आप उसमें से कुछ तीलिया निकाल कर दूसरी किसी डबी में डाल दें क्योंकि आपको हम कुछ सामगरियों के बारे में बताएंगे जो कि आपको इस माचिस की डबी में रखनी है उसकी जगे बना लेने और कुछ मातिस की तीलिया निकाल कर कहीं और इसको रख दें। अब आपको 11 दाने राई के लेने हैं और इसे अपने मस्तक के उपर लगा कर तीन बार ओम ओम और ओम का जाब करना है। उसके बाद इन 11 दानों को आप इस मातिस की तबी में डाल दें और उपर से एक चुटकी सिंदूर छिड़क दें। अब दोस्तों इसके बाद आपको क्या करना है। आपको एक कागज लेना है और कागज पर काले रंग के पैन से या फिर काले रंग के स्केच पैन मार कर या फिर काले रंग की स्याही से आपको अपने दुस्मन का नाम लिखना है। चाहे आपको उसका पूरा नाम ना भी पता हो, जितना भी नाम पता है, बस उस व्यक्ति को याद करते हुए उस दिस्मन का नाम लिख देना है, और इस कागज को मोड करके इस माचिस की डबी में ही डाल दे. इसके बाद आप इस माचिस को चाहें जिस भी समय, चाहें इसी समय, अगले दिन, एक गंटे बाद या जब भी आपको समय लगे, तब आपको इस माचिस की डबी को ले कर जाना है, अपने घर से बाहर, किसी भी दीवार की आड में, या फिर किसी भी खुले स्थान पर, जहां आपको कोई टोके नहीं, वहाँ पर आपको छोटा सा खड़ा करके, आपको उसमें इस माचिस की डबी को दवा देना है, दवा देने के बाद, इसके उपर से थोड़ी मिट्टी डालकर, तीन बार इस माचिस की डबी के उपर से लात मारनी है, और बिना पीछे मुड़े, यह मंतर का उच्चारण करना है, मंतर ध्यान पूरवक सुने और वीडियो को कहीं भी रोक करके इस मंतर को कहीं लिख ले, ताकि आपको यह मंतर बोलते वक्त कोई भी गल्ती ना हो, आप पहले मंतर को याद कर ले और उसके बाद आप आँखें बंद करके आप इस मंतर को ती च्छूव करना है।ğin विनाशे फट स्वाहा Self dar Cheese Ilhaid टोूद्ध ऑम रेविस्षय काव्याम कु वालवन रावन विनाशे फट स्वाहा, भ उतना मातर उपाय करते ही आपके दूस्मन की चारे और से भरबादी शूरूँ جती है, कि उतना है ऐगाहा हुद झाल झाल झाल